इस विधान मंडल के कारवाई प्रारम्ब होने जा रही है लगभग छे मां के अंदर यहां पर आज दोनों सदन की कारवाई प्रारम्ब होगी मैं इस उसर पर सभी मान्य सदस्यों का फिर्दे से स्वागत करता हूँ सभी मान्य सदस्यों को यह एक आउसर होता है जब अपने छेतर की समस्याओं को लेकर के विधायका के इस महत्वपूर्ण मंच पर वह जन्मानस से आम जन्मानस से जुड़ी भी समस्याओं को रख सके सरकार का ध्याना करसित कर सके करोंगा कि हमें एक सार्थक चर्चा का बिसे सदन को बनाना चाहिए सरकार हर जनहित से जुड़ेवे मुद्बे पर प्रदेश के हित से जुड़ेवे मुद्बे पर चर्चा कराने को तयार है और उसका भी हर अस्तर पर जवाब देने को भी तयार है उत्तर प्रदेश ने पिसले छे वर्सों के दोरान प्रधानमंत्री मोदी जी के मार्ग दर्शन में विकास की एक नई उचाईयों को छुआ है इन छे वर्सों के दोरान प्रदेश के प्रसेप्शन को बदल करके प्रदेश के नौजवानों के सामने प्रदेश के नाक्रिकों के सामने कुछित राजनितिक कार्णों से जो पैचान का संकट खड़ा हो गया था उस पैचान के संकट से मुक्त करते हुए उत्तरप्रदेश को देश के एक परमुख राज्य के रूप में स्तापित करने में मदद पूरी सफलता प्राप्त हुई है एक तरफ जहां इसे आगे बढ़ाने में पिछले छे वर्स के अंदर सफलता प्राप्त हुई वहीं प्रदेश की अर्थविवस्ता को दुगना करने प्रद्व्यक्ति आय को भी दुगना करने में सफलता प्राप्त हुई विमारू राज्य की सेंड़ी से उत्तरप्रदेश उभर करके देश की अग्रणी अर्थविवस्ता बनने की ओर तेजी के साथ आगे बढ़ा है स्वाभाई ग्रूप से उत्तर प्रदेश की 25 करोड जनता के प्रती हम सब की प्रतिवदता होनी चाहिए और डवल इंजन की सरकार उन्ही प्रतिवदताओं के साथ अपने आपको जोड़ते भी कारे करने को तैयार पूरी प्रतिवदता के साथ कारे कर रही है इन मुद्वदताओं पर चर्चा को तैयार है वरतमान में प्रदेश के अंदर पस्सिम के कुछ जनपदों में जहां बाड के प्रकोप से वहां के जनता एक बार प्रभावित हुई है वहीं प्रदेश के चालीस यदिक जनपद ऐसे हैं जहां पर सूखे की समस्या एक चैलेंज की रूप में हमारे सामने है हमने आउवान किया है कि अगर मानने अध्यक्षी इस पे अनुवती देंगे और विपक्स के मानने विधायकन इसमें सैमत होंगे तो सदन में हम इस महत्वपूर मुद्दे पर बाड और सूखे की समस्या और इसके समाधान के मुद्दे पर चर्चा करने को तयार है मुझे पुरा विश्वास है कि मानने सदस्या आम जनमानस की बहुनाओं को ध्यान में रख करके सदन को एक स्वस्त चर्चा पर चर्चा का केंडर बनाएंगे और एक सार्थक चर्चा के मात्यम से विधायका को और पुष्ट करने का कारे करेंगे मैं एक बार फिर से विधान मंडल की इस कारवाई की प्रधम दिन के उसर पर आगत सभी मानने सदस्यों का धिरदे से स्वागत करता हूँ और विश्वास करता हूँ के आम जन्मानस के भावनाओं के उन रूप मानने सदस्यों को सदन के फ्लोर पर अपनी बात वे प्रभावी डंग से रखेंगे इसमें सरकार उन्हें हर प्रकार का प्रटक्शन देगी और सरकार उसमें हर प्रस्ण का जवाब भी देने को तयार रहेगी